सब्सक्राइब कीजिए इहंदी उरधु चैनल और ब्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए लू दोस्तों इहंदी उर्दू चैनल में आप सबी नियुक्तपको बताने वहाला हूं आपके Windows N PC में ज़िए आप कोई भी फाइल्स फोल्डर एक फाइल में से एक फोल्डर में से दूसरी फोल्डर में ड्राइग एंड ड्रॉप करते है उस समय जो है दोस्तों कौनफार्मेशन अलट को कैसे इनेबल करते हैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हो तो आप यह ब्रोजर आप अपने PC में उपन कीजिए इस तरीके से और Google में यहां पर आपको सर्च करना है दोस्तों ब्रोकन ड्राइग एंड ड्रॉप कनफार्मेशन विडो से इस सर्च करना है आपको इंठ ड्रीड करना है उसके बाद इसके जो फर्स्ट वाली लिंक जो है दोस्तों उसको ओपन कीजिए यह वैब साइट से है उसको डाउंलोड कर सकते हैं और यहां पर जो दोस्तों आपको इस डाउनलोड का आप्शन भी जाएगा उसको लिए और दॉल्डर को डबल के ओपन कीजिए और यहां पर फोल्डर के अंदर आपको इंस्टॉलर फोल्डर मिल जाएगा उसको डबल क्लिक करके open कीजिए और यहां पर जो दोस्तों इसकी जो installation फाइल रहती है वो मिल जाएगी यहां पर आप देख सकते हैं drag drop confirm installer.exe इस पर double click करके आप उसको easily install कर सकते हैं बहुत simple सा इसका installation process है installation process complete होने के बाद दोस्तों आपको कोई extra settings करने की जुरूत नहीं है जबी आप कोई भी file folder drag and drop करेंगे आपके Windows 10 में तो सबसे पहले आपको confirmation alert पुछेगा कि आपको actual में आपकी files को जो है move करना है या नहीं अगर आप ok पे click करेंगे तब जाके जो है दोस्तों आपकी files जो है यह confirmation alert message को आप इस method से enable कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ आपको यह short सा single वीडियो पुछन आ गया हो अगर आ गया हो तो प्लीज दोस्तों लाइक कीजे शेर कीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किये लिना मच जाईए क्योंकि इसी तरह के amazing interesting daily videos हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं हाँ दोस्तों अगर आपको इस video के related कुछ भी dots है तो आप अपने dots को comment section में clear कर सकते हैं मिलते हैं और इंट्रस्टिंग videos के साथ thank you